तो ये देखिए अभी लेटर जो है जारी हुआ है पटना से। आप ये देख सकते हैं, ये डेट है सत्रह आठ दो हज़ार तेईस, शिक्षा विभाग। मतलब अभी तक एक बार भी जो है परीक्षा कराना है, किस संबंध में कराना है, रिज़ल्ट का क्या है, क्योंकि आप जानते हैं कि अभी तक एनसीटी की जो भी मीटिंग हुई है उसका जो है, जो चीज़ें हैं उसमें मीटिंग में हुई है वो बाहर नहीं आया है। क्या है ये पूरा विवाद जो बीएड वर्सेस बीटीसी का है, कुछ भी सामने नहीं आया, बट इनको परीक्षा कराने की बहुत जल्दी है। और आप भी जानते हैं कि बिना किसी चीज़ के, अगर बिना कोई फैसला आए परीक्षा हो जाता है तो उसका रिजल्ट कभी नहीं आएगा। तो हमारा मेन मकसद क्या होना चाहिए कि पेपर जो है हो लेकिन रिजल्ट ज़रूर आए, चाहे वो बीएड हो चाहे बीटीसी हो। बट आप देख सकते हैं इन्होंने नोटिस जो है दे दी, बहुत सारी नोटिस आए, बहुत सारे ट्वीट आए, बट इस पक्ष में कुछ भी नहीं आया है कि ठीक है परीक्षा कराने के बाद भी बीएड का जो रिजल्ट है वो जारी होगा, रोका नहीं जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं आया है। तो ये देखिए आप देख सकते हो प्रेषक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव और जिला जिलाधिकारी जो हैं उनके द्वारा दिया गया है। और ये कहाँ का है आप जानते ही हैं, शिक्षा विभाग। एंड इसमें क्या है वो आप देख ही सकते हो, प्रतियोगिता परीक्षा जो है आयोजन के संबंध में है। इसमें लिखा भी है क्लियरली कि देखिए आपको जो परीक्षा करानी है यहाँ पे देखिए चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, दो पालियों में होनी है, दस से लेके बारह और उसके बाद से साढ़े तीन से साढ़े पाँच। तो बीपीएससी को ये बताया जा रहा है कि पहले क्या होता था कि विद्युत आपूर्ति नहीं होने के कारण मोबाइल जैमर के अधिष्ठापन में काफ़ी कठिनाई हुई है। तो आयोग द्वारा इस कार्य के सफल क्रियान्वयन के लिए परीक्षा कक्ष में विद्युत की पूर्ण व्यवस्था होनी चाहिए, जैसे कि कनेक्शन हो गया, वायरिंग, स्विच बोर्ड तथा प्रत्येक कमरों के फर्नीचर, दीवार, घड़ी इत्यादि की व्यवस्था सुनिश्चित करने का अनुरोध किया गया है। तो इस इसी संदर्भ में परीक्षा के कदाचार रहित स्वच्छ, शांतिपूर्ण एवं सफल संचालन हेतु अपने स्तर से आवश्यक कार्रवाई कार्रवाई करने की कृपा की जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हो कार्यालय जिला जिला शिक्षा अधिकारी मुजफ्फरपुर। तो सभी को नोटिस भेज दिया गया है क्योंकि पेपर बीपीएससी से होना है और इन्होंने जारी कर दिया है कि चौबीस, पच्चीस, छब्बीस। देखो पेपर होना अब कंफर्म हो चुका है क्योंकि एग्ज़ाम के तीन चार दिन पहले अगर ऐसी चीज़ें आ रही हैं तो पेपर अपने समय पे होगा। हाँ ये ज़रूर है कि रिज़ल्ट इसके बारे में किसी को कुछ पता ही नहीं है, बल्कि मेन चीज़ नोटिस इसलिए जारी करनी चाहिए थी ताकि बच्चे परेशान ना हो कि आप पेपर देने चाहिए, पेपर देने जाइए, जो भी चीज़ें होंगी हम अपील करेंगे, चाहे अध्यादेश हो, चाहे बीएड हो, चाहे बीटीसी हो, सभी का रिजल्ट आएगा। क्योंकि अगर रिजल्ट ही नहीं आएगा तो ना तो बीएड वालों को फ़ायदा है, ना तो बीटीसी वालों को फ़ायदा है। फ़ायदा किसको है आप भी जानते हैं, सैलरी नहीं देनी पड़ेगी, पैसे नहीं देने पड़ेंगे, बट पीसीए का कौन, बीएड और बीटीसी। एग्ज़ाम को थोड़ा रोकना चाहिए था आ, कुछ समय के लिए ताकि एक बार सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँ फिर आप एग्ज़ाम कराते हैं। बट नहीं, इनको एग्ज़ाम कराने की बहुत ज़्यादा जल्दी है। तो आप सब अपनी तैयारी कर लीजिए क्योंकि मुझे पता है आप पेपर तो देने जाएंगे ही। तो ये इन्फॉर्मेशन देनी थी, बाकी कोई भी डाउट हो कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.